ओम सिरी गनिशाइन अमदूस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 14 अगस्त बुद्वार के रासी फल के बारे में की हा दिन में इस रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहीगा मेस रासी वालों के लिए बुद्दवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो परिवार से आज अच्छे संबंद होने की संभावना बन रही है घरिल उच्छेत्रों में आज आपको विकास देखने को मिल सकता है तता घर परिवार में सब के साथ आपसी समंजस बहतर होने की संभावना बन रही है आपके दुआरा किये गए कारों से आज आपको अच्छी सफलता तता परिवार में आपका सम्मान प्राप्त हो सकता है आज आप सब के प्रती आस्था रखने के साथ साथ सब का सयोग करने की कोशिस करें दोस्तों साती साथ आज आप बहार की गती विदियों पर अपना ध्यान अधिक केंद रित करें तथा आयोजनाबद तरीके से अपने कारें को संपन करें आपको अपने प्रेतनों में सफलता अच्छी प्राप्त होगी तथा आये के साधन भी आपके लिए काफी मजबूत होंगे प्रॉपर्टी संबंदित किसी प्रिकार का कार्य करने के लिए आज का दिन उत्तम है घर के रकरखाव संबंदित आज सौपिंग भी हो सकती है आज कल आप अपनी दिन चरिया में जो परिवर्टन ला रहे हैं उससे आपके स्वास्त तथा पर्सनल्टी में बहुत अच्छा सुधार आएगा घर के नवीनी करण या सुधार जैसी योजनाएं आज बनेंगी आज किसी वास्तु विद के साथ अवस्य विचार विमर्स करें साथी प्रते कार्य को करने से पहले बजट बनाना आपके लिए अतियावशक है आज दूसरों के काम में अधिक ध्यान देने के अपेक्छा अपने व्यक्तिकत कारों पर अधिक ध्यान केंदरित करें बच्चों की तरफ से चली आ रही समस्या का आज हल मिलने से राहत भरी इस्तिती रहेगी धर्म कर्म तथा समाज से भी संस्थाओं में आज आपकी इत्मी होंगे विध्यार्तियों को भी पिछले कुछ समय से चली आरे परिसानियों से राहत मिलेगी बुजरुगों का सम्मान वे आदर आप अवश्य बना कर रखें उनका आशिरवाद वैश्ययोग आपके लिए भग्य उदे का निर्मान करेगा घर में कोई धर्मिक कार् जिससे घर में शकारतमक उरजा का वास होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आप के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों आज जादा से जादा विवादों से दूर रहने का आप प्रयात्न करें सावधानी रखते हुएं किसी भी कार को करें अपने आप पर भरोसा क करते हुएं आर्थिक लेंदेन में सावधानी रखें कभी कभी आपकी लापरभाही की वज़े से कुछ उपलब्दियां हाथ से निकल सकती हैं जिसकी वज़े से स्वभाव में भी एकरण ही गुस्सा वे चिर्चना पन रह सकता है अपना आत्मविश्वास उरजा बनाकर रखना जरूरी है साते साथ विध्यारतियों का भी ध्यान अपनी पढ़ाई पर केंदरित नहीं हो पाएगा जिसकी वज़े से दिक्कतें आ सकती हैं कोई पुरानी नकार अत्मक बात दोबारा उठने से नजदी की रिस्तिदारों के साथ संबंद खराब होने की आशंका भ प्रॉपर्टी के चक्कर में किसी नजदी की रिस्तिदार अत्मा भाई के साथ कोई कहा सुनी होनी की भी आज आसंका है थोड़ा सावधान रहें साथी साथ कोई भी उपलबदी आज मिलने पर तुरंत ही उस कार्य को करें जादा सोच विचार करने से समय हाथ से निकल सकता है साथ ही किसी अंजान व्यक्ति की बातों में आकर आज आप अपना नुकसान कर सकते हैं थोड़ा सावध्यान रहें दोस्तों ध्यान रहें कि आज खर्चों की भी अधिकता रहेगी साथी साथ किसी पडोसी के साथ ही इसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती है करूद की अ प्रिवार के लिए नुकसान दायक साबित हो सकती है जिससे घर का माहूल भी नकारात्मक हो सकता है थोड़ा सावधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तों आज प्रेम संबंदों को लेकर कुछ नया माहूल आपको देखन को मिल सकता है दोस्तों साथी-साथ आपके कारों में जीवन साथी का सयोग आपके लिए लाबदायक रहेगा तथा आपके संबंदों में मधूरता रहेगी घर का वातावरण संतुलित बनाए रखने के लिए आपको अपने वेवार में संतुलन बनाकर रखना अतियावशक हैं दोस्तों वेवायत जीवन आज शुक में रहेगा प्रेम संबंदों को मर्यादित बना कर रखना अतियावशक हैं दोस्तों साती सात विस्तता के बापजूद कुछ समय परिवार वालों के साथ मनोरंजन वे आमोद प्रमोद में व्यतित करें इस से सभी को प्रसंद ता मि देगी दोस्तों बात कर लेते हैं अज आपका वैवशाय केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तों कारेच छित्र में आज आपको सफलता मिलेगी और कारोबार विस्तार की आज आप नई योजनाएं बनाएंगे प्रॉपर्टी में भी आज आप निवेस कर सकते हैं जो भविस आप स्वैम ही लें क्योंकि किसी अन्य की सला आपके लिए नुकसान का कारण बन सकती है ववशाइक छित्र में सभी काम आज सुचारों रूप से चलते रहेंगे जिसकी वज़े से आप अपने लिए कुछ समय भी निकाल पाएंगे साथ साथ नोकरी पेसा वाले व्यक्तियों का भी आज कोई टारगेट हांसिल हो सकता है जिसकी वज़े से आपका बौस या उच अधिकारी आपके लिए कुछ उपलब्दियां प्रदान कर सकते हैं जिसकी वज़े से आपका मन बहुती प्रसन रहेगा विध्यारतियों के आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो आज स्वास्थ को लेकर आपके लिए इस्तितियां काफी सामाने रहने वाली हैं आज किसी तरह की कोई स्वास्थ समंदित समस्या उत्पन होनी की कोई संभावना नहीं है आज आपका स्वास्थ बहुत अच्छा रहेगा जिसके वज़े से आप अपने आपको तनाव मुक्त और काफी उर्जावान महसूस करेंगे दोस्तो साथी साथ अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्थ रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश हुपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इस नान आदी से निर्वत रहोने के बाद भगवान श्री गनेश जी को मोदक का भोग लगाएं इसके बाद आप उस मोदक को स्वैम ना खाकर दूसरों को खिलाएं या दोस्तो ऐसा करने से भगवान श्री गनेश जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो विए आपके जीवन में परेशानिया चल लेगी हैं समस्त परेशानियों को अन तो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैश्री गनेश सवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद